Welcome students, मेरे चैनल Techy Pawan Academy में आपका फिर से स्वागत है। कंटेंट मतलब Techy Pawan Academy, उसी कंटेंट की सीरीज में जो समष्टि अर्थशास्त्र की हमने नई सीरीज चला रखी है। आज का हमारा टॉपिक है मौद्रिक GDP और वास्तविक GDP में क्या अंतर होता है। इसी वीडियो में मैं आपको यह भी बताने वाला हूं क्या मौद्रिक GDP हमेशा वास्तविक GDP से अधिक होती है और नहीं होती हमेशा अधिक, तो फिर कौन-कौन से ऐसे केस हैं जहां पे ये अलग-अलग ग्रेटर देन और लेस देन भी हो सकती है या इक्वल टू भी हो सकती है। तीनों केस हम देखने वाले हैं, आपको उदाहरण की सहायता से मैं ये समझाने वाला हूं। तो जल्दी से मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए और आइए देखते हैं इस वीडियो को।
Techy Pawan Academy को Subscribe करने के लिए ये बटन दबाएं। स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है मौद्रिक GDP एवं वास्तविक GDP में अंतर। आइए देखते हैं न्यू सीरीज संपूर्ण समष्टि अर्थशास्त्र। सबसे पहले हम घरे, सकल घरेलू उत्पाद का अर्थ समझ लेते हैं। एक लेखा वर्ष में एक देश की घरेलू अर्थव्यवस्था में उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के बाजार मूल्य के योगफल को ही सकल घरेलू उत्पाद या GDP कहते हैं, जिसमें एक लेखा वर्ष का मतलब होता है लेखांकन वर्ष। आजकल लेखांकन वर्ष और वित्तीय वर्ष एक होने लग गए हैं, जो 1 अप्रैल से 31 मार्च के होते हैं। और घरेलू आय में ये जो GDP है उसमें केवल अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य ही हम जोड़ते हैं, इसके अलावा कोई अन्य मूल्य हम नहीं जोड़ते हैं। इसी को सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं। आप और अधिक जानना चाहते हैं अंतिम वस्तु और सेवाएं, तो आप मेरे मध्यवर्ती वस्तु और अंतिम वस्तुओं में अंतर को देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। सकल घरेलू उत्पाद GDP को दो भागों में बांटा जाता है, मौद्रिक GDP और वास्तविक GDP. अब देखते हैं अंतर। इस साइड में हमने मौद्रिक GDP ली है और इस तरफ हमने वास्तविक GDP ली है। इसका पहला अंतर देखें, मौद्रिक GDP को चालू कीमतों पर gdp भी कहते हैं। चालू कीमतें मतलब करंट ईयर की जो प्राइस है उस पर जब हम GDP का आकलन करते हैं तो उसे हम मौद्रिक GDP कहते हैं। वास्तविक GDP में इसे स्थिर कीमतों पर GDP कहते हैं। स्थिर कीमतें मतलब आधार वर्ष की कीमतों पर इसका अनुमान लगाया जाता है। नंबर दो, किसी वर्ष की GDP का मूल्य उसी वर्ष की चालू कीमतों पर आंका जाता है। जैसा कि मैंने अभी बताया, जब करंट ईयर का प्रोडक्शन और करंट ईयर की प्राइस ली जाए तब उसे हम मौद्रिक GDP कहते हैं। और वास्तविक GDP किसी वर्ष की GDP का मूल्य स्थिर या आधार वर्ष की कीमतों पर लिया जाता है। अर्थात उत्पादन तो हो मान लीजिए 2020 का और कीमतें ली जाए 2010 की, तो उसे हम वास्तविक GDP कहते हैं। अभी हम इसे उदाहरण के माध्यम से और समझने वाले हैं।
तीसरा पॉइंट, चालू कीमतों पर gdp का सूत्र होता है P1 Q1। P1 का मतलब है करंट ईयर प्राइस, Q1 का मतलब है करंट ईयर प्रोडक्शन। जबकि वास्तविक GDP का सूत्र क्या होता है? P0 Q1, जहां P0 base year price है और Q1 current year production है। तो इन दोनों के गुणनफल को हम वास्तविक GDP कहते हैं, जबकि इन दोनों के गुणनफल को मौद्रिक GDP के रूप में जानते हैं। चौथा पॉइंट हमारा, मौद्रिक GDP कीमतों में परिवर्तन तथा उत्पादन में परिवर्तन दोनों से प्रभावित होती है। अर्थात कीमत बढ़ जाएगी या बदल जाएगी, कीमत बदलेगी तो भी मौद्रिक GDP बदल जाएगी और उत्पादन बदल जाएगा तो भी मौद्रिक GDP बदल जाती है। जबकि वास्तविक GDP केवल उत्पादन में परिवर्तन से प्रभावित होती है, क्योंकि वास्तविक GDP में कीमतों को स्थिर मान लिया जाता है। तो जब कीमत स्थिर हो जाएगी तो कीमत के परिवर्तन का प्रभाव वास्तविक GDP पर नहीं पड़ता है। फिर है मौद्रिक GDP, यह आर्थिक विकास का सही सूचक नहीं है, क्योंकि हो सकता है मौद्रिक GDP केवल कीमतें बढ़ने की वजह से बढ़ी हो, उत्पादन बढ़ा ही नहीं हो। जबकि वास्तविक GDP को आर्थिक विकास का सही सूचक माना जाता है, क्योंकि यह कीमतों में परिवर्तन के प्रभाव से मुक्त होती है और केवल उत्पादन में परिवर्तन को दर्शाती है। इसलिए इसे हम वास्तविक GDP या कल्याणकारक GDP के रूप में भी जान सकते हैं। अब देखिए, हम इसे टेबल के माध्यम से समझते हैं। इस पूरे उदाहरण से मैं आपको बता दूंगा कि ये क्या चीज है। तो देखिए, सबसे पहले ये समझ लीजिए, P1 बराबर चालू वर्ष की कीमत, P0 बराबर आधार वर्ष में कीमत, Q1 बराबर चालू वर्ष में मात्रा और Q0 बराबर आधार वर्ष में मात्रा। ये वस्तुएं हैं। सपोज कीजिए अर्थव्यवस्था में ये पांच अंतिम वस्तुएं हैं और 2010 में इनकी कीमतें P0 ये हैं, 2010 की इनकी मात्रा Q0 ये है। ठीक है, हमने इसे आधार वर्ष लिया है 2010 को। और 2020 की कीमतें कितनी है? P1 ये दी हुई है, अलग अलग वस्तुओं की कीमतें, और 2020 की मात्रा ये दी हुई है, जैसे गेहूं की मात्रा 25, घी की 10, दूध की 15, इस तरह से। ठीक है, अब हम मौद्रिक GDP निकालते हैं पहले 2010 की। 2010 की मौद्रिक GDP का सूत्र क्या होगा? P0 Q0, यानी कि 2010 की ही कीमत और 2010 की ही मात्रा का अगर गुणनफल करेंगे तो हमारे पास 2010 की मौद्रिक GDP निकल के आ जाएगी। जैसे 10 इंटू दस सौ, पैंतीस इंटू तीन एक सौ पाँच, तीस इंटू पाँच एक सौ पचास, दस इंटू बीस दो सौ, इस तरीके से। और इसका योगफल कितना आया हमारे पास? 635। अब हम निकालते हैं वास्तविक GDP 2020 की। ध्यान देना, वास्तविक GDP 2020 की, जिसमें हमने 2010 की कीमत ली है और प्रोडक्शन लिया है हमने 2020 का। तो ये तो 2010 की कीमत लेने वाले हम, ये वाली टेबल, और ये 2020 का हम प्रोडक्शन लेने वाले हैं। तो 25 इंटू दस, ये देखिए आप, इसको देख सकते हैं आप, ये 25 इंटू दस करेंगे तब हमारे पास ये 250 आ रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही 10 इंटू हमने ये किया 35, तो हमारे पास कितने आ गए 350। इस तरीके से ये वास्तविक GDP निकल रही है, ठीक है। ऐसे ही ये मौद्रिक GDP निकाली है हमने 2020 के लिए, तो ये कैसे निकली है, P1 Q1, तो P1 वाली टेबल ये रही और Q1 वाली ये रही, यानी कि 2020 की ही कीमत है और 2020 का ही प्रोडक्शन है, तो उससे जो निकलेगा उसे हम 2020 की मौद्रिक GDP कहेंगे। तो आप देख सकते हैं टेबल में कि 2010 की जो मौद्रिक GDP है वो 635 है, 2020 की वास्तविक GDP 1450 है और 2020 की जो मौद्रिक GDP है वो 1560 है। अब निष्कर्ष क्या निकला? निष्कर्ष ये निकला है इससे कि वास्तविक GDP तो 635 से बढ़कर 1450 रुपए हुई है, जबकि मौद्रिक GDP बढ़कर 1560 हुई है। अब आप दोनों में से आपको क्या लगता है कि कौन सी सही है? क्या है तत्व इन दोनों में, अंतर क्यों आया? इनमें अंतर आया है प्राइस को लेकर। देखिए आप इधर देखेंगे गौर करके तो दोनों में एक चीज कॉमन है, क्या? Q1 यहां पर भी है और Q1 यहां पर भी है। इसका मतलब Q1 का अंतर दोनों में नहीं है। तो फिर अंतर किसका है? यहाँ P0 है जबकि यहाँ P1 है। इसी के कारण इन दोनों की ये कैलकुलेशन में अंतर आया है। अगर इन दोनों का P भी सेम होता तो इन दोनों का आंसर भी सेम होता। यानी कि मौद्रिक GDP में जो ये 1560 दिख रहा है हमें, जो ज्यादा दिख कर आ रही है हमें, क्योंकि वास्तविक GDP तो 1450 आई है और मौद्रिक GDP कितनी आ रही है 1560, तो ये जो इतनी ज्यादा GDP दिखाई दे रही है हमें मौद्रिक, वो कीमत में वृद्धि के कारण है। अगर कीमतें नहीं बढ़ती इतनी तो ये 1450 ही होती, ठीक है। अब हम देखते हैं इस प्रश्न का उत्तर कि क्या मौद्रिक GDP हमेशा वास्तविक GDP से अधिक होती है? इसका उत्तर मैं दे देता हूं, कभी भी ऐसा नहीं होता है। तो कौन-कौन से केस हैं जिसमें क्या-क्या हो सकता है, मैं इसे अभी तालिका के माध्यम से समझाने वाला हूं। केस वन, जब P0 बराबर P1 हो, यानी कि आधार वर्ष की कीमत और चालू वर्ष की कीमत अगर बराबर हो तो मौद्रिक GDP और वास्तविक GDP बराबर होगी। दूसरा केस, जब P0 greater than P1 हो, अर्थात आधार वर्ष की कीमत ज्यादा हो चालू वर्ष की कीमत से, तब मौद्रिक GDP वास्तविक GDP से कम होगी। और तीसरा केस, जब P0 less than P1 हो, अर्थात मौद्रिक जो P0 है करंट ईयर, वो बेस ईयर प्राइस अगर करंट ईयर प्राइस से कम हो तो मौद्रिक GDP ग्रेटर देन होगी वास्तविक GDP के। अब हम इसे टेबल के माध्यम से समझते हैं। इसी टेबल को मैं आप अब दिखाता हूं दूसरे रूप में। स्टूडेंट्स, हम इस नई तालिका पे आ चुके हैं।
नए रूप में। अब देखिए, यहां तक आपने देख लिया था कि मौद्रिक GDP 2010 की 635 है, फिर 2020 में वास्तविक GDP बढ़कर 1450 हो गई है, जबकि मौद्रिक GDP 1560 हो गई है। तो ये पहला केस तो आपके सामने आ गया है कि मौद्रिक GDP वास्तविक GDP से अधिक है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, आपके सामने आ चुका है कि कैसे 2020 की मौद्रिक GDP 2020 की वास्तविक GDP से अधिक है। अब हम देखते हैं क्या ये दोनों बराबर हो सकती हैं, वास्तविक GDP और मौद्रिक GDP किस केस में बराबर हो सकती है। तो देखिए दोनों में अंतर किस चीज का है, यहाँ P0 है और यहाँ P1 है। तो हम क्या करते हैं, हम कीमतों को जो नई कीमतें हैं उसे हम आधार वर्ष की कीमत के बराबर ही कर देते हैं। देखिए हम समझते हैं कि कीमत बढ़ी नहीं, तो ये जो दो P1 है, P1 दिख रहा है अभी, इसको मैं डिलीट करने जा रहा हूं और इसकी जगह मैं रखने जा रहा हूं ये वाली टेबल। अर्थात कीमतें नहीं बढ़ी हैं, जितनी कीमतें 2010 में गेहूं, घी, दूध और चावल और चीनी की थी उतनी ही कीमतें अभी भी 2020 में हैं। तो देखिए क्या परिणाम होता है, ये देखिए मैं पेस्ट कर रहा हूं इसे और अब आप देख लीजिए रिजल्ट। रिजल्ट आ गया, दोनों की बराबर हो गई है अमाउंट। क्यों हो गए हैं? क्योंकि अब ये हो गया है कि कीमतें बढ़ी नहीं है ना घटी हैं। 2010 में जो कीमतें थी वही सेम कीमतें अभी भी हैं, ना कीमत घटी है ना बढ़ी है, जिसके कारण जो वास्तविक GDP थी और मौद्रिक GDP है दोनों बराबर हो गई है, क्योंकि कीमत में परिवर्तन हुआ नहीं, तो कीमतों में परिवर्तन के कारण ही तो मौद्रिक GDP वास्तविक GDP से अलग होती है। कीमतों में परिवर्तन के कारण ही मौद्रिक GDP और वास्तविक GDP में अंतर होता है, लेकिन यहाँ कीमत में कोई परिवर्तन ही नहीं हुआ, इसलिए दोनों की दोनों ये 1450 1450 सेम हो गई है। तो आपने ये दूसरा केस देख लिया कि वास्तविक GDP और मौद्रिक GDP कब बराबर हो सकती है, जब कीमतों में कोई परिवर्तन ना हो, ना कीमत घटे ना बढ़े, तब वास्तविक GDP मौद्रिक GDP के बराबर हो सकती है। अब हम तीसरा केस देखते हैं। देखिए तीसरा केस हम देखने वाले हैं कि क्या वास्तविक GDP अधिक हो सकती है मौद्रिक GDP से। तो देखिए इसको 2020 में कीमतें बढ़ाने के बजाय अब हम क्या करते हैं, घटा देते हैं। ये 10 है ना, तो अब मैं देखिए इसको 10 को यहां से स्टार्ट कर देता हूं, इसको मैं 5 कर देता हूं, फिर मैं इसको 30 कर दिया मैंने, ये इसको मैंने 25 कर दिया है, इसे मैंने मान लीजिए 5 कर दिया है घटा के, और इसे मैंने 10 कर दिया है। आप कुछ भी कर सकते हैं। और जैसे ही मैंने ये किया, रिजल्ट आपके सामने है। जैसे ही कीमतें 2010 की तुलना में 2020 में मान लीजिए कीमतें घट गई, गेहूं, घी, दूध और चावल की, पहले 10 रुपए था गेहूं, अब 5 रुपए हो गया है, तो कीमतें 2020 में घट गई।
तो जैसे ही कीमतें घटी है, मौद्रिक GDP भी घट गई है। लेकिन खास बात, वास्तविक GDP अभी भी उतनी है। वास्तविक GDP में कभी कोई परिवर्तन नहीं होगा क्योंकि उसमें कीमतों का परिवर्तन शामिल नहीं किया गया है। तो आप देख सकते हैं इस केस में वास्तविक GDP मौद्रिक GDP से अधिक हो गई है। मौद्रिक GDP तो केवल 1050 है, जबकि वास्तविक GDP 1450 हो गई है। तो तीनों निष्कर्ष हमारे निकल चुके हैं कि मौद्रिक GDP वास्तविक GDP से अधिक भी हो सकती है, मौद्रिक GDP वास्तविक GDP के बराबर भी हो सकती है और मौद्रिक GDP वास्तविक GDP से कम भी हो सकती है। अब हम हमारे टॉपिक पे चलते हैं। को उम्मीद है ये टॉपिक समझ में आया होगा, कंटेंट अच्छा लगा होगा। अगर आपको कंटेंट अच्छा लगा हो तो मुझे जरूर Subscribe करें, आपको और भी अर्थशास्त्र के बेहतरीन वीडियोस देखने को मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।